जेहन दोस्तों मैं सचेन यादा वो आप सब का स्वागत करता हूँ SD Campus सब कैसे हैं आप सबी? उमीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होगे आप स्वस्त होंगे, मस्त होंगे, जबर्जस्त होंगे और अपनी तयारी को बहुत बहतरिन तरीके से कर रहे होगे आप तभी प्रिविद्यार्थी इस बात को बहुत अच्छे से जानते हो कि मैंने calculation series शुरू की है तो अगर आप अभी तक calculation की series में नहीं जुड़े हैं से अभगत कराया कि किसी भी नम्मर का आप square कैसे within second निकाल सकते हो सबसे पहले मैंने आपको दो वीडियो के माध्यम से वो आपको complete कराया दिन आज के वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे किसी भी नम्मर का आप cube कैसे निकाल पाऊंगे आईए बिना time-based किये session के हम सुरुवात करते हैं आप सभी प्रिविद्यात ही एक बार अच्छे से जुड़ेंगे और session को जादा से जादा like and share जरूर करेंगे ठीक है ये first calculation series आपकी चल रही है आप अच्छे से जानते हैं कि मैं थे calculated subject है आपको concept तो सीख ले तो यह आप लोग, concept समझ आ जाता आप लोगों को लिकिन मेरी भाई उस concept को जब हम implement करते हैं तो सबसे बड़ा role play कौन करता है, calculation करते है तो calculation को क्यों न हम अच्छे तरीके से strong करें और calculation तभी strong होगी जब उसकी आप smart approach, short trick जानोगे और उसकी regular way में practice करूगे, तभी strong हो सकती है भाई और कोई इसका उपाय नहीं है, यह सच्चाई है, to the point में बोल रहा हूँ आप सभी के लिए clear and cut भी बोल रहा हूँ, साफ हो स्वच, ठीक है, clear है, चले तो first calculation series में आज हम जानेंगे cube के बारे में, घन के बारे में देखें मैंने आपकी screen पर यहां लिखा हुआ, 82 का cube आप कैसे निकाल पाऊगे, 109 का cube कैसे निकाल पाऊगे तो आज हम particular जो बात करने वाले हैं, उन number की बात करने वाले हैं, जो मेरे भाई 2 digit के होते हों, 3 digit के होंगे दो variety के question आज मैं आप सभी के लिए लिखे आया हूँ, यानि की cube हम कैसे दो variety की निकाल सकते हैं, ठीक है भाई, चलिए, मातर 5 second में हल, जी हां मातर 5 second में आप हल कर पाऊगे, कोई दिक्कत नहीं है, जब आप सीख जाओगे तो, चलिए, अब हम बिना time based के, सबसे पहले a b का cube करो, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब होगा a cube, a cube plus 3 a square b, a square b, plus क्या हो जाएगा, 3 a b square plus क्या हो जाएगा, b cube, यह हो जाएगा की नहीं हो जाएगा, जी सर बिलकुल हो जाएगा, यह आपने कहां से open किया है, यह मैंने a into b, a को हमने यह मान लिया, यह b है और इसका मैंने cube किया है ठीक है भाई आप लोग समझ गए तो आप अच्छे से इस बात को बहुत बहुत बैतरी अंदाज में समझ पा रहे होगे चलिए तो इसी मात्र फॉर्मूले से आप अपने इस concept को समझ पाते हैं ठीक है चलिए मैं आप से ये कहता हूँ कि भीया आप इसमें A इसे माल लो और B आप इसे माल लो तो आपको कुछ नहीं करना है इस तरीके से आपको दो मेरे भाई तीन लाइने ड्रॉ कर लेनी है इस तरीके से जब आप तीन लाइने खीच लोगे फिर आपको क्या करना होगा इसमें पहले चार का cube करो तो चार का cube क्या हो जाए चोंसा टाप यहां लिख लूँ ठीक है फिर आपको क्या करना है मैंने आपको अभी बताया था कि भीया आपको क्या करना है आपको करना है AQ पिलास फिर क्या करना है 3A square B फिर क्या करना है फिर करना है फिर करना है पिलास 3A B square फिर क्या करना है पिलास B cube यही तो करना है बिल्कुल तो यहां मैंने क्या किया इसे मैंने B माना तो B का cube कर दिया अब मेरे को यहां क्या लिखना है तो यहां लिखना 3A B square तो A क्या है A यहाँ पर आपका बन है और B क्या है यहाँ पर 4 है तो 4 का square करोगे कितना हो जाएगा 16 16 गुड़े 1 कितना हो जाएगा 16 16 दुनी बत्ते 16 ती 48 तो आप यहाँ लिख दो 48 ठीक है भाई किलियर है अब यहाँ क्या लिखोगे यहाँ लिखोगे 3 A square B तो 3 A square B जब लिखोगे तो 3 A का square A की value है 1 1 का square करोगे बना जाएगा 1 into 4 4 हो जाएगा 4 into 3 कितना हो जाएगा 12 तो 12 लिख दो अब हम 1 का cube करेंगी तो बना आएगा बस आपको ध्यान रखना है कि मेरे भाई अब यहाँ से जब add करना सुरू करोगे तो किस तरी किसी करोगे केबल 1 डिजिट यहाँ राएगा बाकी एश्टा डिजिट इधर forward कर दो तो यहाँ क्या बचेगा केबल 4 बचेगा 4 बचेगा बिल्कुल अब इस 6 को हम यहाँ जूडेंगे तो कितना हो जाएगा आप बोलोगे यहाँ 54 हो जाएगा तो 54 का आप क्या लिखोगे यहाँ 54 का 4 लिखोगे 4 लिखोगे 5 केरी हुआ तो आप 5 यहाँ पर जूड़ोगे 12 पांच कितना हो गया 17 का आप 7 लिखोगे 1 केरी कर दोगे 1 और 1 कितना हो जाएगा दो हो जाएगा तो 2744 आपके कुशन का बिल्कुल सही जबाब बन जाएगा मेरी बात को आप लोग समझ पा रहे हैं अब यहाँ देखना आप लोग बहुत स्मूथ ले कर पाऊगे आई यह ज़रा इस कुशन को देखते हैं ओप सो यह कुशन आपको अच्छे तरीके से कbear होने लग रहा होगा अब ज़रा 30 का क्यूब निकालते हैं तो आपने बोला कि सैर हम शबते पहले क्या करेंगे इस b का क्यूब करेंगे तो 3- jij 9- jij 27 हो जाएगा फिर हम क्या करेंगे इस तरीके से मेरे भाई इस तरीके से 16 तो आप यहां चमवन लिखो, फिर एक लाइन ड्रो करोगे, फिर आगे बढ़ोगे, फिर आपको क्या करना है, मेरे भाई इसका स्क्वेर करना है, तो 2 का स्क्वेर करोगे, 4 हो जाएगा, 4 का गुणा 3 में करो, 4 तीह 12, और 12 का गुणा 3 में कर दो, 12 दूनी 24 बारतिया 36 में, आपको आप डारेक्ट बताना सुरू कर रहा हूं, ठीक है भाई, चलिए, अब हम क्या करेंगे, और आगे बढ़ेंगे, अब हम इस दो का क्यूब करेंगे, तो दो दूनी, चार दूनी, आठ हो जाएगा, मेरे भाई, अब इसको एड़ करिए, कैसे करोगे, साथ केबल हम यह यहां रखेंगे, दो इधर बेज देंगे, चार दो चार दो चार दो चार आपके कुशन का बिल्कुल सही जबाब बनेगा, होप तो यह बात आप सभी को समझ में आने लग रही होगी, अब मैं क्या करूंगा देखना, अब आपको फर्मूले से हटा के आपको डारेक्ट अप्रोच की तरफ धिमीदी में लाना सुरू करेंगा, ठीक है भाई, आजे, जड़ा इस कुशन को देखो, अब जब इस कुशन को देखोगी, तो आपको क्या करना है, सबते पहले आपको यूनिट इजिट का क्यूब करो, तो 8 का क्यूब करोगे, पांसो बारे आ तो 8 का स्क्वेर चोंसट, चोंसट इसका स्क्वेर करके इसमें गुड़ा करो, आठ का स्क्वेर करोगे, चोंसट आएगा, चोंसट तिया कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे, सर चोंसट तिया की अगर हम बात करें, तो चोंसट तिया, तो आप बोलोगे, चोंसट तिया अब यहां 576 हो गया, ठीक है भाई? अब एक लाइन और ड्रो करो, फिर आपको क्या करना है? मेरे भाई फिर इसका square करना है, इसका square करो, जब इसका square करोगे तो 3 का square 9 हो जाएगा, 9 हो गया बिल्पुल, अब मेरे भाई गुडे क्या हो जाएगा? ये 8 हो जाएगा, और 2, 6, 3, 7, 21, अब आपको क्या करना है? इस 3 का cube करना, तो 3, 9, 27, मेरे भाई अब जड़ा इसको करनो calculate, जब आप इसे calculate करोगे, तो कैसे करोगे? आईए समझाते हैं, यहां 2 का 2 रहेगा, 51 को इधर carry भेजो, केबल 1 digit यहां लिखना है, 51 को जब इधर carry भेजोगे, तो आपके पास यहां क्या बन क्या जाएगा? यहां जाएगा 7, 75, 12, और 5 और 1, 6, 627, 27 का 7 लिखोगे, 62 को carry करोगे, 62 को carry करोगे, हां जूड दोगे, तो 6, 28, यहां कितना बन जाएगा? 7, यहां बन जाएगा 2, 278 का 8 लिखोगे, 27 ही आपका बचा, वो यहां पर जूर दोगे, 27和 27, 27 54 हो जाएगा, तो 54, 872 आपके question का बिलकुल correct answer बनेगा, so आप सभी कोई ये question एक बहतरीन अंदाज में clear होने लग रहा होगा, आईए, अब जरा हम इस number को देखते हैं, जब इस number को आप देखोगे, तो कैसे करोगे, देखो भाई, कुछ नहीं करना है, इसका cube करो, पहले unit digit का, तो 2 दूनी, 4 दूनी, 8 होगा, फिर अपको इस तरीके से line draw करनी है, फिर क्या करना है, इस number का square करो, फिर आपको क्या करना है, जिसका cube किया, उसी का square करो, तो 2 दूनी, 4 हो जाएगा, चार का गुणा, 8 में करो, 4, 8, 32, और 32 का गुणा, अब 3 में करो, इसमें, तो 32 दिया कितना हो जाएगा, 96 हो जाएगा, तो 96 लिख दो, फिर आपको इस तरीके से line draw करनी है, अभी आपने इसका square करके, इन दोनों number में multiply की थी, अब आपको इसका square करना, और इन दोनों में multiply करनी है, तो 8, 8, 64 हो जाएगा, फिर किस में गुणा करना, 2 में, और फिर 3 में, फिर 3 में, डारेक्टे 6 में कर दूँ, दो गुणे 3 का मतलब 6, अब 6, 4, 24 हो जाएगा, 6, 6, 36, 62, 38 हो जाएगा, फिर आपको इस तरीके से line draw करनी है, फिर क्या करना है, इस 8 का cube करना है, हाँ सर, बिल्कुल 8 का cube करना है, तो 8 का cube होता है, 500 बाहर है, ठीक है भाई, आजाओ, अब मैं आपसे ये बोलता हूँ, आप इसको कर लो, आप मेरे भाई calculate, तो 8 का 8 आठ आ जाएगा, ठीक है, अब मेरे भाई, 6 को हम यहाँ पर, क्या लिखेंगे, 6 लिखेंगे, अब इस 9 को हम इधर forward करेंगे, जब 9 को इधर forward करोगे, तो देखो, दो दुनी, 4 होगा, और 4, तिया 12, 8, 96, ठीक है, एक दम clear है, कोई दिक्कत नहीं है, तो जब इसमें, मेरे भाई 9 जोड़ोगे, तो यह कितना हो जाएगा, मेरे भाई 6 जोड़ोगे, तो यह हो जाएगा, कितना, 90, 90, 93, यानि कि 393 हो जाएगा, तो 393 का 3 आएगा, 393 बनेगा, बिल्कुल, जब हम इसमें 9 जोड़ेंगे, तो 393 बनेगा, कि जार और एक कितना हो जाएगा पांच और ये पांच का पांच रहेगा 51, 13, 68 आपके कुशन का बिल्कुल सही जवाब बनेगा फुप सो आप सभी प्रियविद्यार्थी अच्छे से समझने लग रहे होंगे चलिए अब हम बढ़ते आगे की तरफ मेरे भाई अभी तक आपने नम्मर है जिसके बीच में 0 है तो आप लोग ध्यान रखना तो आप लोगों को बस इतना ध्यान रखना है कि इसे आप A मान लेना और इसे आप B मान लेना इसे आप B मान लेना जब आपका बीच में 0 हो ता ठीक है भाई लेकिन ध्यान क्या रखना है ध्यान ये रखना है अ अब हमने एक line draw कर लेगे, अब हम क्या करेंगे, जिस number का cube किया उसी का square करेंगे, 9-11, 81-81 का गुड़ा हम एक में भी करेंगे और 3 में भी करेंगे, तो 81-3 कितना हो जाएगा, 3-3, 3-8, 24, यानि कि 2-43, अब हम line draw करेंगे, फिर हम क्या करेंगे, हम मेरे भाई जो बचा हुए number है, इसका हम square करेंगे, तो इसका square, एक का square, एक ही हो जाएगा, एक का गुड़ा 9 में करोगे, 9-9-18, 9-27, 27, तो 27 हो जाएगा, और जब आप बन का cube करोगे, तो बन ही निकल के आएगा, अब आपको दियान देना है, मेरे भाई, ये 3-digit का number है, जब भी आप 3-digit के number का cube निकाल रहे हो, तो जब यहाँ एक रखते थे, 1-digit cable रखते थे, बाकी आप carry कर देते थे, अब यहाँ पर 2-digit रखना, बाकी नमर को carry करना, तो 2-digit में यहाँ क्या रखोगे, 29 रखोगे, stable को आप इदर forward कर दोगे, तो यह हो जाएगा 250, 250 यह बन जाएगा, बिल्कुल, जब यह 7 इसमें जुड़ेगा के 250 बनेगा, तो 250 का हम 50 रखेंगे, अब 2 हम forward कर देंगे, तो 27 और 2 कितना हो जाएगा, 29, 29 का हम पूरा 29 रखेंगे, और एक का यहाँ एक रखेंगे, ठीक है, और यही आपके question का correct answer बन जाएगा, होप सो यह question आप सभी को बहतरी नंदाज में clear होने लग रहा होगा, और अगर आपको session पसंद आ रहा है, तो session को like and share करना बिल्कुल मत भूलीगा, अब इस question का जवाब आप लोग comment section में करके बताएगा, कि इस question का correct answer क्या हो जाएगा, और कल की calculation series में, मैं इस type के बहुत धे सारे question कराऊगा, और आपके concept को clear कराऊगा, होप सो आप सभी को यह concept अच्छे से clear होने लग रहा होगा, और अच्छे से समाझ आने लग रहा होगा, तो आज के लिए इसमें इतना ही रखते हैं, आप लोगों को comment करके बाद में जरूर बताना है, कि यह video आपको कैसी लगी, यह सांदार short trick की जो मैं सीरी चला रहा हूँ, calculation की, वो आपको कैसी लग रही, अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को like करना बिल्कुल मत भूलेगा, मेरे भाई वीडियो को like भी करिये, और channel पर नए है, तो channel को subscribe करके जोड़ जाओ, ऐसी सांदार और बहतरिन classes के लिए, आप सभी अच्छे से पढ़ते रहिए, हस्तरी मुस्कराते रहिए, और अपनी सफलता को शुनिशेद करिए, ओके बबाए, take care